वन का सिक्स पार्ट करते हैं। सिक्स पार्ट में तो सीधे इन्होंने डिनोमिनेटर के फ्रैक्शन फॉर्म में दे रखा है, प्योरली टू की पावर थ्री और इंटू फाइव की पावर टू है, तो ये तो आपका सीधे सीधे टर्मिनेटिंग हो गया, ठीक है, टर्मिनेटिंग। अब दूसरी वाली देखते हैं, इसकी वैल्यू यहाँ पर है one twenty nine upon two की पावर टू इंटू फाइव की पावर सेवन इंटू सेवन की पावर फाइव। ये आपका ये तो प्योर फॉर्म है, लेकिन ये एक्स्ट्रा नंबर आ गया सेवन की पावर फाइव, तो इसका मतलब ये हमारे पास नॉन टर्मिनेटिंग इसका आंसर आएगा, ठीक है। अब हमारे पास आता है एट्थ क्वेश्चन, सिक्स और फिफ्टीन है, डिविजिबल हैं सबसे पहले तो, तो थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन हो गया, तो ये टू पॉइंट फाइव आ गया। अब ये फाइव जो है प्योरली अपने आप में फाइव की फॉर्म है, फाइव की पावर वन की फॉर्म है, तो इसका मतलब इसका जो आंसर आएगा वो टर्मिनेटिंग आएगा, ठीक है। अब थर्टी फाइव अपॉइंट फिफ्टी को कर लेते हैं, ये भी आपका फाइव से जाएगा, तो ये हो गया टेन, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, ये हो गया सेवन अपॉन टेन, और टेन का जब हम फ्रैक्शन लेते हैं तो हमारे पास आएगा टू फाइव ज़ा टेन और फाइव वन ज़ा फाइव। प्योरली प्योरली आप आपका जो है वो प्योरली टू इंटू फाइव की फॉर्म है, टू इंटू फाइव की फॉर्म, इसका मतलब ये भी आपका टर्मिनेटिंग आंसर देगा। जब हम इसको सॉल्व करेंगे आता है सेवेंटी सेवन और two one zero, seventy seven और टू वन जीरो, ये सेवन से जा रहा है, ठीक है। तो सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन थ्री ज़ा twenty one, thirty, eleven upon thirty, eleven upon thirty. अब थर्टी जो डिनोमिनेटर है, डिनोमिनेटर की हम देख लेते हैं फ्रैक्शन, थर्टी के फ्रैक्शन क्या है भाई, टू से करते हैं तो फिफ्टीन आ जाएगा, इसके बाद ही हम थ्री से करते हैं तो ये थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन आ जाएगा, ये हमारा फाइव वन ज़ा फाइव आ जाएगा, वन वन ज़ा वन। तो ये हमारे पास eleven upon two into five के फॉर्म में तो आया, लेकिन साथ में एक नंबर थ्री भी एक्स्ट्रा आ गया, इसका मतलब ये सीधे सीधे नॉन टर्मिनेटिंग इसका आंसर आएगा, ठीक है। होप you understand. अब हम लोग आगे ये सॉल्व करेंगे क्वेश्चन टू में पूरा डिविजिबल करके कि वास्तव में आता है कि नहीं आता है, टर्मिनेटिंग डेसिमल और नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब हम सीधे अब डिवाइड करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन टू में चलते हैं।